Hello everyone, welcome back to A A online solution. कैसे हो? तो यहाँ पे लाया हूँ Chemistry का वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सवाल, और ये है बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल। तीस क्वेश्चन मैं लाया हूँ और आपको पता है ये एग्जाम में आया हुआ सवाल है। आया हुआ सवाल बोले तो क्वेश्चन बैंक, यानी कि previous year का क्वेश्चन, ठीक है ना। तो previous year का क्वेश्चन मैं Chemistry का, बायो का, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, मतलब इकोनॉमिक्स, ये सब मैं आपको करवा रहा हूँ कि आपको झलक दिखवा रहा हूँ कि देख लो भाई ऐसा ऐसा सवाल देखने को मिलता है, ठीक है ना। तो घबराने की जरा भी जरा भी बात नहीं, एकदम हिम्मत करके पढ़ना है। जो भी मैं पढ़ा रहा हूँ उसको बस पेशेंस के साथ पढ़ना है, रट लो चाहे जैसे पढ़ लो, समझ लो, लेकिन इस सवाल को जो मैं पढ़ा रहा हूँ, जो मैं सीरीज ला रहा हूँ यहाँ पे आया हुआ प्रश्न, ठीक, ये सीरीज जो मैं ला रहा हूँ, एपिसोड हमारा फर्स्ट है Chemistry का, ये जब हो जाएगा तो एपिसोड टू भी मैं लाऊंगा, ठीक है ना। आप लोग कमेंट जरूर करना, मैं बताऊंगा एपिसोड टू भी थ्री भी, है ना, ताकि कौन सा सवाल जो ज़्यादा बार रिपीट होता है वो सवाल तो आपको पढ़ लेना है, ठीक है ना। इसके बाद में मैं सब्जेक्टिव भी आपको लाऊंगा, तो don't worry, video को एक स्किप मत करना, एक भी क्वेश्चन स्किप मत करना और पूरी वीडियो देखना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला सवाल आपके सवाल आपके सामने हाजिर है। देखो क्या बोलता है, किसके कारण अम्ल वर्षा होती है, है ना। एसिड रेन, अम्ल वर्षा बोले तो एसिड रेन किसके कारण होता है? सी ओ टू यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड, या S O two sulphur dioxide, या सी ओ टू यानी कि सी ओ यानी कि कार्बन मोनोऑक्साइड, और सी एल टू यानी कि क्लोरीन ऑक्साइड, ठीक, क्लोराइड। तो किसके कारण अम्ल वर्षा होती है? तो आपको पता है अम्ल वर्षा जो होती है एस ओ टू के कारण होती है। किसके कारण? एस ओ टू के कारण जो है अम्ल वर्षा होती है। ओके, चलिए अगला सवाल है, समीकरण जो दिया हुआ है two H two H two, ये सवाल बहुत बार पूछा गया है, ठीक है ना। ये बताना ये कौन सा अभिक्रिया है, संयोजन अभिक्रिया है या वियोजन अभिक्रिया है या अवक्षेपण अभिक्रिया है या उदासीनीकरण अभिक्रिया। देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है ना, ये दोनों जो है H two, two H two मतलब ये हाइड्रोजन है और ओ टू क्या है, ऑक्सीजन है। हाइड्रोजन और ऑक्सीजन क्या हुआ, संयोज हो रहा है यानी कि मिल रहा और संयोज होकर के एक नया चीज बन रहा, क्या बन रहा, पानी। एच टू ओ बोले तो पानी बन रहा। तो यही है संयोजन अभिक्रिया, यानी कि संयोज होगा मिल करके एक दो से दो या दो से दो या दो से ज्यादा जो है यौगिक जो है मिलेगा और मिल करके एक नया एक बड़ा सा यौगिक बनाएगा, तो उसको बोलेंगे संयोजन। और एक बड़ा सा यौगिक अगर टूट करके दो या दो से अधिक यौगिक में बटेगा तो उसको बोलेंगे वियोजन अभिक्रिया, ठीक है ना। तो संयोजन वियोजन दोनों याद रखेगा। अगला है ग्लूकोज का रासायनिक सूत्र कौन है? भाई बहुत बार मैंने बता दिया हूँ ग्लूकोज का रासायनिक सूत्र, और मैंने सवाल भी पूछा था कि चीनी का सूत्र बता, आप लोगों ने कमेंट किया था साइंस का टेस्ट में, ठीक है ना। तो ग्लूकोज का रासायनिक सूत्र क्या होता है, सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स, है ना। सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स जो है ग्लूकोज का रासायनिक सूत्र होता है। और चीनी का भी मैं पहले बता दिया हूँ, फिर भी एक बार देख लो, सी बारह ओ बाईस, सी सी बारह एच बाईस कहा गया? सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह, है ना, ये होता है चीनी का सूत्र, ठीक है। सोडियम की परमाणु संख्या, सोडियम यहाँ पे बहुत बार सोडियम पूछा गया कि सोडियम की परमाणु संख्या कितना है, कभी-कभी लोहा की परमाणु संख्या पूछ लेता है, तो ये सब आपको ना याद होना चाहिए कि सोडियम का क्या होगा, लोहा का क्या होगा, है ना। ये सवाल बहुत बार घूमता रहता है और बहुत ही इंपॉर्टेंट ये सवाल है, इसको मिस करने की जरूरत भी नहीं है, ठीक है ना। तो चलिए आपको बताना है सोडियम की परमाणु संख्या, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा राइट आंसर, सोडियम की परमाणु संख्या। अब मैं यहाँ पे होमवर्क दे रहा हूँ, ये चौदह जो है, चौदह सत्रह बारह, आपको मैं एक बात बताऊं, अगर आप मेरे साथ पढ़ रहे हो तो मैं आपको होमवर्क बहुत देता हूँ, आप अगर आपको याद है तो ठीक है, याद नहीं तो बुक खोलो और बुक से देख के कम से कम होमवर्क तो बता दो, कमेंट करो, क्योंकि जब आप एक बार कमेंट करोगे ना तो मैं चैलेंज करता हूँ कि वो सवाल फिर आप कभी भूलोगे नहीं, ठीक है ना। तो जो भी जो भी मैं होमवर्क देता हूँ ना, आप उस होमवर्क को पूरी तरीके से यहाँ पे पूरा करना है, ठीक है ना। तो चौदह किसका परमाणु संख्या है, सत्रह किसका परमाणु संख्या है, बारह किसका परमाणु संख्या है, सभी होमवर्क को एक बार कमेंट करना, ओके। पहले पहला हमारा होमवर्क हो गया, नोट करते जाना। कौन लवण है, लवण यहाँ पे सवाल ही बहुत बार पूछा गया और मैं भी आपको बहुत बार बताया हूँ, H C L, N A O H, K two S four, N H four O H. तो जो बच्चा कंटिन्यू पढ़ रहे होंगे तो इसका सवाल तो रट गया होंगे, मतलब ईजी है, देख करके आंसर बता लेगा। यही ऑप्शन था, सेम टू सेम जगह पे भी था। के टू एस ओ फोर ये क्या है, लवण है। बाकी एच सी एल क्या है, ये अम्ल है, ये एच सी एल अम्ल है। ये दोनों क्या है, क्षार है, ये दोनों क्या है, क्षार है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, सी राइट आंसर हो जाएगा। किस धातु से सोलर सेल बना होता है, सोलर सेल है ना, सोलर सेल जो होता है किस धातु से, जस्ता से, सोना से, प्लेटिनम से, सिलिकॉन से। तो सिलिकॉन से सोलर सेल बना होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, राइट राइट हो जाएगा। बैंगलोर को बोला जाता है, आपको पता है बैंगलोर को सिलिकॉन सिटी बोला जाता है, ठीक है ना, बैंगलोर को सिलिकॉन सिटी भी बोला जाता है। निम्न में से सबसे भारी धातु कौन है, देखो यहाँ पे भारी धातु की बात की जा रही है, तो देखिए लिथियम, यूरेनियम, सीजियम, आयरन। अब देखो सबसे भारी धातु यहाँ पे पूछा जा रहा है, तो सबसे भारी धातु ऑप्शन के हिसाब से देखा जाए तो यूरेनियम यहाँ पे सबसे भारी धातु है, ठीक है ना। यूरेनियम क्या है, सबसे भारी धातु ऑप्शन के हिसाब से, ओके। हालांकि सबसे भारी धातु होता है ओस्मियम, क्या होता है, ओस्मियम जो है सबसे भारी धातु होता है, लेकिन ऑप्शन में ओस्मियम नहीं, इसलिए मैंने यूरेनियम को लगाना, ओके। अगला, किसे रासायनिक दूत कहा जाता है, ये भी सवाल मैं बताया हूँ, तो ये देख लो भाई कितना आसान सा सवाल पूछा जाता है एग्जाम में, कंफ्यूजन नहीं होना है, एकदम सटीक आंसर लगा के आना, ठीक है ना। हार्मोन को बोलते हैं रासायनिक दूत। आपको मैं टाइम वेस्ट नहीं करूंगा। रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ को क्या कहते हैं, आपको पता है, है ना। और इसके एपिसोड जब टू लाऊंगा तो इससे और अलग अलग तरीके से आपको सवाल देखने को मिलेगा। तो रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ को क्या बोलते हैं, अभिकारक बोलते हैं। क्या बोलेंगे, अभिकारक बोलेंगे। Okay, don't worry, keep patience, आपको मैं सारा सवाल पढ़ाऊंगा। आपको ऐसा लग रहा हो सर एक ही सवाल रिपीट करें, नहीं रिपीट मैं नहीं कर रहा हूँ, एक्चुअली मैंने साइंस का दो तीन बार पढ़ाया तो साइंस का रिपीटेड क्वेश्चन दिखाया, तो इसमें ये भी सवाल मिला होता है। लेकिन मैं चाह रहा हूँ कि फिजिक्स को अलग बताऊँ, Chemistry को अलग बताऊँ, बायो को अलग बताऊँ, ताकि आपका मतलब एक क्वेश्चन बैंक बन जाए कॉपी में नोट कर करके, या तो वीडियो के हिसाब से क्वेश्चन बैंक बन जाए कि ये हमारा फिजिक्स का है, ये Chemistry का है, ये बायो का, ठीक है ना। टूथपेस्ट कैसा होता है तो आपको पता है टूथपेस्ट क्षारीय होता है, क्योंकि हमारे मुंह में अम्ल जम जाता है, इसीलिए मुंह से बदबू आती है ना। तो इसको हम खत्म करने के लिए हम दंत मंजन इस्तेमाल करते हैं, या तो फिर पेस्ट इस्तेमाल करते हैं, कॉलगेट इस्तेमाल करते हैं, तो ये होता है क्षारीय होता है, ओके।
कौन कार्बोक्सिल अम्ल? देखो कार्बोक्सिलिक, कार्बोक्सिलिक अम्ल कौन है? कार्बोक्सिलिक अम्ल यहाँ समूह बोला जा रहा है ना, तो क्रियाशील समूह आपको पढ़-, पढ़ना होगा, ठीक है। क्रियाशील समूह जो एक चैप्टर है कार्बन, उसके यौगिक में क्रियाशील समूह आता है, तो कार्बोक्सिल समूह बोला जा रहा था सी डबल ओ एच। देखो ये क्या है? कार्बोक्सिल समूह। मैंने आपको बताया था सी एच ओ, ये क्या है? एल्डिहाइड है। क्या है? एल्डिहाइड, याद कर लेना, एल्डिहाइड ये है। ये सी ओ देखो ये कीटोन है, क्या है? ये कीटोन है। और ये जो देख रहे हैं ये है ईथर, क्या है? ईथर। एक आता है सी ओ एच आता है, ओ एच, ये होता है एल्कोहल, ठीक है ना। याद कर लेना सबको, ये एल्कोहल होता है, हालांकि मिलेगा सवाल लेकिन यहाँ पे देख लेना, ठीक है। आधुनिक आवर्त सारणी के अनुसार तत्वों के गुणधर्म निम्न से किसके आवर्त फलन है? यानी कि आधुनिक आवर्त सारणी जो हम लोग अभी पढ़ते हैं आवर्त सारणी, वो किसके आवर्त फलन है? परमाणु द्रव्यमान के या परमाणु संख्या के या आकार के या तो घनत्व के। तो मोस्ले ने, है ना, आधुनिक आवर्त सारणी जो है मोस्ले ने जो है परमाणु संख्या के आधार पर किया है, क्योंकि हमको इसको याद करने में भी आसान हो जाता है। परमाणु संख्या एक है तो उस तरह याद करते हैं परमाणु संख्या एक, तो उसके गुणधर्म भी अलग है, दो तो गुणधर्म भी अलग है, ओके। आधुनिक आवर्त सारणी की क्षैतिज कतारें क्या कहलाती है? क्षैतिज किसको बोलते हैं? ये देखिए ये क्या है, इसको बोलते हैं क्षैतिज, इसका नाम याद कर लीजिए। ये जो ऐसे सुत, सुता हुआ है ना, लेट करके है, इसको क्या बोलते हैं? क्षैतिज बोलेंगे, ठीक है, क्षैतिज। तो क्षैतिज कतार को क्या बोलते हैं? आवर्त बोलते हैं। और क्षैतिज कतार कितने हैं? सात है, दो तीन चार पाँच छः सात पढ़ेंगे। और जो ऐसे ऐसे होता है ना, इसको क्या बोलते हैं? उदग्र बोलते हैं। क्या बोलेंगे? उदग्र भी बोलते हैं और वर्ग भी बोलते हैं, ठीक है ना। इसको बोलेंगे क्या? इसको समूह भी बोलते हैं। अठारह समूह होता है, है ना, अठारह समूह होता है, तो इसको समूह भी बोल सकते हैं, उदग्र भी बोलते हैं, वर्ग भी बोलते हैं। और ये जो क्षैतिज है इसको क्या बोलते हैं? आवर्त होते हैं। और आधुनिक आवर्त सारणी में सात आवर्त है और अठारह वर्ग है या समूह है, जो बोलो, ओके। कौन गैस के चूने के पानी को दूधिया करता है? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। गैस के चूने के पानी को दूधिया करता कौन सा है? तो carbon dioxide C O two, okay. इस सवाल को याद करना और पढ़ लेना। हालांकि रटने की जरूरत नहीं, बस जो जो क्लासें चल रही उस क्लास को बस सिर्फ आप अटेंड करो, आपको रटने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, ठीक है ना। फिर आपको लगेगा यस मैंने कुछ किया है, ओके, सर ने कुछ करवाया है, ओके। ऑप्शन हमारा सी हो गया। चलिए अगला सवाल पढ़ते हैं। टार्ट्रिक अम्ल निम्न से किसमें पाया जाता है? टार्ट्रिक अम्ल, फिर देखो मैं यहाँ पे होमवर्क देने वाला हूँ, तो पहले इसका तो आंसर हो जाएगा क्या? संतरा। संतरा में यानी कि ऑरेंज में, है ना, ऑरेंज में टार्ट्रिक अम्ल पाया था। फिर आपको होमवर्क मिलेगा, जो मैं होमवर्क दे रहा हूँ प्लीज आप इस होमवर्क को कमेंट जरूर करना, ठीक है ना। तो ये बताना टमाटर का, आ, टमाटर में कौन सा अम्ल पाया जाता है, सिरका में कौन सा अम्ल पाया जाता है, इमली में कौन सा अम्ल पाया जाता है। तो मैं जो भी होमवर्क दे रहा हूँ एकदम अपना होमवर्क समझ कर कमेंट करना, मैं सबके कमेंट को देखूंगा, ओके, सबको मैं वहाँ पे लाइक करूंगा, ठीक है ना। तो आप लोग भी वीडियो को पहले तो लाइक वाइक कर दो और होमवर्क जरूर करना। आपको याद नहीं तो किताब से देख करके होमवर्क करो, लेकिन करो ताकि अगले बार एग्जाम में जब आ जाए तो फिर छूटे ना, ओके।
जिप्सम का रासायनिक सूत्र क्या है? जिप्सम है ना, जिप्सम का रासायनिक सूत्र क्या होता है? Calcium sulphate, C A S O four into two H two O. देखो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। एक होता है प्लास्टर ऑफ पेरिस, क्या होता है? प्लास्टर ऑफ पेरिस, पेरिस पहले पेरिस में ही बनाया गया था इसको, इसलिए पेरिस नाम है। जिप्सम का जो पानी है ना वहां पे आधा होता है, कैल्शियम सल्फेट तो होता है लेकिन हाफ एच टू ओ, क्या होता है? हाफ एच टू ओ। इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, सी ए एस ओ फोर ऐसे भी लिखा रहता है। देखो ये टू ना इधर आ जाएगा तो क्या हो जाएगा, गुना हो जाएगा, एच टू ओ ऐसे भी लिखा रहता है। कैल्शियम प्लास्टर ऑफ पेरिस का सूत्र है। ओके, जिंक तथा सल्फ्यूरिक अम्ल के बीच अभिक्रिया से निम्न में से कौन सी गैस निकलती है? जिंक मतलब जेड एन, सल्फ्यूरिक बोले तो H two S O four, ये तो है सल्फ्यूरिक अम्ल है ना, ऐसे अभिक्रिया होगा तो कौन सी गैस निकलेगा? तो जिंक सल्फेट तो बन जाएगा, Z N S O four बन जाएगा यहाँ पे, है ना, Z N S O four हो जाएगा, ठीक है ना। और एच टू जो है हाइड्रोजन गैस क्या होगा, बाहर निकल जाएगा, यानी कि ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, सी राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है। कौन सबसे कम अभिक्रियाशील धातु? देखो अभिक्रियाशील धातु को कौन कम है कौन ज्यादा, आपको इसको अरेंज करने के लिए आपकी किताब में क्रियाशील समूह दिया हुआ है, क्रियाशील कौन क्रियाशील के हिसाब से अरेंज किया हुआ है, तो इसमें सबसे ज्यादा नंबर पर आता है जो हो वो मैग्नीशियम आता है, ठीक है ना। उसके बाद जो है ना एल्युमिनियम आता है, उसके बाद जिंक आता है और उसके बाद एफी आता है। तो ये देखो ये सीक्वेंस बना हुआ है, ठीक है ना। हालांकि जिंक के बाद एक और है धातु यहाँ पे जो किताब में दिया हुआ है। तो इस ऑप्शन में क्या दिख रहा है कि फेरस जो है यानी कि लोहा जो है वो सबसे कम अभिक्रियाशील धातु है। अगर इस ऑप्शन में बोला सबसे ज्यादा कौन हो जाएगा, मैग्नीशियम हो जाएगा, मैग्नीशियम से कम एल्युमिनियम, एल्युमिनियम से कम जिंक, जिंक से कम यहाँ पे फेर, फेरस, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हो गया। चलिए एथेनॉल के क्रियाशील समूह मूलक का नाम एथेनॉल, अभी मैं बताया था एथेनॉल मेथेनॉल यानी कि एल्कोहल समूह से बना है, ठीक है ना, एल्कोहल से ही बनता है एथेनॉल, मेथेनॉल जो भी बनता है, प्रोपेनॉल। तो एथ, मैंने बताया था एल्कोहल का क्या होता है, OH होता है, तो इसी से मिलकर बनेगा एथेनॉल। और फिर आपको यहाँ पे होमवर्क मिलेगा एथेनॉल का सूत्र क्या होता है, फटाफट यहाँ पे कमेंट करेंगे, एक बार कमेंट करना, ठीक है ना, एथेनॉल का सूत्र क्या होता है। तो होमवर्क का आज तो बम्बारा यानी कि क्या बोले भंडारा यहाँ पे लग जाएगा। जो होमवर्क का आंसर कमेंट करेगा मैं समझूंगा रियली में आप यहाँ पे क्लास को अच्छे तरीके से पढ़ रहे हैं और आपकी तैयारी बेस्ट तरीके से चल रहा है। इतनी बात याद रखें, अगर आप होमवर्क को कमेंट करते हो ना तो आपको वो कमेंट रायगा नहीं जाएगा, वो दिमाग में इतना अच्छे तरीके से फिट होगा कि कभी आप भूलोगे नहीं। ये मेरी, मेरा वादा यह है। अम्ल का पीएच मान क्या होता है, सात से कम होता है, ठीक है। क्षार से, क्षार का क्या होता है, सात से अधिक होता है, ठीक है ना। और उदासीन जो होता है उसका पीएच मान क्या होता है, सात के बराबर होता है। धोने का सोडा का आणविक सूत्र क्या है, धोने का सोडा, धोने का सोडा क्या होता है, कैल्शियम कार्बो सोडियम कार्बोनेट, है ना, सोडियम कार्बोनेट और दस भाग क्या होता है, पानी होता है। सोडियम कार्बोनेट और दस भाग पानी होता है, ये है धोने का सोडा। और N two C O three ये जो देख रहे हैं ना ये वाला, ये खाने का सोडा, क्या है, खाने वाला सोडा है ना जी, खाने वाला सोडा ये वाला है, ठीक है, जो हम लोग डालते हैं पूड़ी में डालते हैं, गोलगप्पा में जो डलाता है, जो फूल जाता है, वही है खाने वाला सोडा।
चलिए, क्योंकि खाने वाला सोडा में तो पानी नहीं रहेगा। अच्छा, मधुमक्खी का डंक एक अम्ल छोड़ता है। जब मधुमक्खी जब आपको काटता है ना, या तो बिरनी देखे ना, बिरनी लाल वाला सुने ही होंगे नाम, पीला पीली बिरनी, लाल बिरनी, अगर वो काटता है ना तो वो भी डंक छोड़ता है। एक चींटी होता है, चींटी देखोगे लाल चींटी, चींटी भी अगर आपको काट लेगा ना, बाप रे बहुत ही पित्त निकल जाएगा। तो अगर मधुमक्खी काटता है, या तो मधुमक्खी के अलावा और बोले बिच्छू जानते हैं ना, बिच्छू जी बिल्कुल जानते हैं सर, बिच्छू भी अगर डंक मारता है तो आपको बहुत हैवी मतलब दर्द होगा और एकदम जलन होगा। और एक्चुअली होता क्या है, होता है उसमें एक मिथेनोइक अम्ल, मतलब फॉर्मिक अम्ल, ठीक है ना, फॉर्मिक अम्ल होता है उसमें, और फॉर्मिक अम्ल जो है ना छोड़ देता है। आप सोचो फॉर्मिक अम्ल कितना मतलब दर्दनाक है, जलन पैदा करने वाला है। तो अगर किसी को फॉर्मिक अम्ल दे दिया जाए तो समझ सकते कितना मतलब दर्दनाक होगा। तो मधुमक्खी के डंक बोले, बिच्छू के डंक बोले, मिथेनोइक अम्ल को ही बोलते हैं फॉर्मिक अम्ल, ठीक है ना। मिथेनोइक अम्ल का आई यू पी ए सी नाम है, आई यू पी ए सी नाम, फॉर्मिक अम्ल, याद रखना इसको, ठीक है। और इथेनोइक अम्ल का नाम है एसिटिक अम्ल, ठीक है ना, एसिटिक अम्ल। देखो भाई मैं बता दे रहा हूँ, एसिटिक अम्ल, एसिड इथेनोइक अम्ल का आई यू पी सी नाम है एसिटिक अम्ल। याद करना, जो मैं बता रहा हूँ, जो मैं बातें बोल रहा हूँ, सभी इंपॉर्टेंट बातें, ओके। संगमरमर का रासायनिक सूत्र बताओ क्या होता है। देखो भाई संगमरमर जो जानते हैं ना, संगमरमर, सफेद संगमरमर, ताजमहल, कुछ याद आ रहा ना। संगमरमर का रासायनिक सूत्र क्या होता है, कैल्शियम कार्बोनेट, ठीक है ना, कैल्शियम कार्बोनेट, यही है संगमरमर, ओके। रासायनिक अभिक्रिया के दौरान किसी पदार्थ में ऑक्सीजन का योग होता है। देखो ऑक्सीजन जब मिलेगा, जब ऑक्सीजन का योग होता है, इसका मतलब जब ऑक्सीजन का योग हो रहा मतलब हाइड्रोजन भाग रहा है ना, किसी एक ही चीज का योग होगा, चाहे तो ऑक्सीजन का योग होगा चाहे तो हाइड्रोजन का योग होगा। अगर ऑक्सीजन का योग हो रहा तो उसको बोलेंगे उपचयन, इसको बोलते हैं ऑक्सीकरण ही बोलते हैं, एकदम नोट कर लेना इसको, क्योंकि ऑक्सीकरण और उपचयन में बहुत कंफ्यूजन बच्चा होता है। ऑक्सीडेशन क्या बोलते हैं इसको, ऑक्सीडेशन बोलते हैं, ओके, उपचयन। और अगर हाइड्रोजन का योग होगा तो उसको बोलेंगे अपचयन, यानी कि इसको बोलेंगे अवकरण, क्या बोलेंगे, अवकरण, ठीक है ना। चलिए धोबिया सोडा, देखो भाई वही सवाल रिपीट हो गया। सवाल देखो ना कैसे पूछता है, धोने वाला सोडा को ही बोलते हैं धोबिया सोडा। एक्चुअली धोने वाला सोडा कौन इस्तेमाल करता है, जो धोबी लोग होता है ना, कपड़ा धोने वाला, धोबिया सोडा इस्तेमाल करता है, धोने वाला सोडा। तो ये वही है, इसका फॉर्मूला है ना, धोने वाला सोडा बोलो चाहे धोबिया सोडा बोलो, बात बराबर है। दांतों को साफ करने के लिए दंत मंजन पराया होता है। लो भाई सवाल देखो कैसे घुमा के पूछ रहा है ना, दांतों को साफ करने के लिए जो दंत मंजन हम लोग इस्तेमाल करते हैं वो कैसा होता है, क्षारीय होता है। तो सवाल घुमा के भी आपसे पूछ सकता है, तो पूरी बातों को समझना आपको। यहाँ पे बहुत अच्छा है सवाल, मैं बता रहा हूँ। एल्केन, एल्केन का रासायनिक सूत्र क्या होता है, C N H two N plus two. देखो ये क्या है, एल्केन का रासायनिक सूत्र है, ये क्या है, एल्केन, याद करना है इसको, स्क्रीनशॉट लेना है, एल्केन। और C N H two N ये क्या है, एल्कीन, याद करना है, ये क्या है, एल्कीन। और C N H two N क्या है, एल्काइन है, क्या है, एल्काइन। और ये जो देख रहे हैं ना C N H two N plus one, ये है एल्किल, क्या है, एल्किल।
मतलब methyl L, methyl alcohol, propyl alcohol पढ़े ना, ये होगा। और एथेन मतलब मीथेन, इथेन, प्रोपेन, एल्कीन होगा तो क्या होगा, मेथीन, प्रोपीन, है ना। और एल्काइन क्या होगा, प्रोपाइन, ब्यूटाइन, ऐसे होगा। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। विरंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र क्या है? तो विरंजक चूर्ण का C O C L into C L, ये है आपका रासायनिक सूत्र है। इसको ब्लीचिंग पाउडर ही बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ब्लीचिंग पाउडर। आप लोग देखे होंगे ना, व्हाइट कलर का होता है, देखते होंगे ना कि गली गली में नाली के किनारे जो छिड़क देता है आके कर्मचारी लोग, सरकारी आदमी आके छिड़कता है ना, व्हाइट व्हाइट चूना टाइप का लगता है, तो वही है ब्लीचिंग पाउडर। अगला है, कौन सा पदार्थ लाल को नीला करता है? तो क्षार होगा का, क्षार जो है लाल को नीला करता है, और अम्ल जो है क्या करता है, आ, और नीला को लाल कौन करता है? जब नीला जो लाल हो जाएगा, नीला को लाल हो जाएगा तो उसको क्या बोलेंगे? अम्ल। अम्ल जो नीला को लाल करता है। अगर कोई भी लिटमस पत्र अम्ल में डालेगा तो नीला डालेगा तो लाल हो जाएगा, और अगर क्षार में डालेगा तो लाल वाला नीला हो जाएगा। अगर अम्ल वाला में लाल ही डालिए तो कुछ नहीं होगा, अगर अम्ल वाला में, अम्ल के विलयन में लाल लिटमस पत्र डालिएगा तो कुछ नहीं होगा, लेकिन नीला डालिएगा तो लाल हो जाएगा। और उसी तरह से क्षार में अगर लाल डालिएगा तो नीला हो जाएगा, लेकिन क्षार में नीला डालेगा तो कुछ नहीं, मतलब अपना पार्टी है तो कुछ नहीं नुकसान होगा ना, मेरे ही अपने ही आदमी है। क्षार में डाले तो क्षार मतलब क्षार को काम क्या है, लाल को नीला को लाल, ए, लाल को नीला करना, क्षार का तो यही काम है, लाल का नीला करना। अब पहले से नीला आ जाएगा तो अपना पार्टी है, कुछ नहीं होगा, है ना, तो इसको याद रखेंगे। कौन सा असंतृप्त हाइड्रोकार्बन? हाइड्रोकार्बन एक्चुअली दो तरह का होता है, आप लोग याद करना, संतृप्त हाइड्रोकार्बन और असंतृप्त हाइड्रोकार्बन, ठीक है ना, सैचुरेटेड एंड अनसैचुरेटेड। संतृप्त हाइड्रोकार्बन, संतृप्त हाइड्रोकार्बन में सिर्फ एल्केन समूह होता है। क्या होता है? एल्केन वाला समूह जो होता है वो संतृप्त होता है, और असंतृप्त में एल्कीन और एल्काइन, ठीक है ना, एल्कीन और एल्काइन। तो देखिए C N H two N plus two, C N H two N plus two, ये क्या है? C N H two N plus, ठीक है, C N H two N plus one, हाँ C N H two N plus two sorry, तो ये क्या है? एल्कीन है। अब देखें, सॉरी एल्का, एल्केन है, एल्केन जिसे मेथेन बोलते हैं। अगर मेथेन को हम देखते हैं तो वन है ना, दो एकम दो, दो दो चार, जैसे मेथेन, मेथेन जो है वन नंबर पे आता है, मेथ, तो मेथेन वन यानी कि एन का वैल्यू वन, तो सी वन है ना, H two into one plus two, तो सी एच दो दूना दो, यहाँ कम दो और दो दो चार। देखो ये मेथेन से बनेगा, ये क्या एक्चुअली ये मेथेन भी है जिसको गोबर गैस ही बोलते हैं, ठीक है ना, मेथेन है, मार्स गैस ही बोला जाता है इसको, याद कर लेना, मेथेन को मार्स गैस ही बोलते हैं, गोबर गैस ही बोलते हैं, ठीक है ना। और ये जो दिख रहा है सी टू एच सिक्स, ये क्या है? एथेन है, एथेन बोले तो सी टू यानी कार्बन का दूसरा रूप है यहाँ पे। तो यहाँ पे सेट करेंगे इस फार्मूला में तो सी टू दो इंटू दो प्लस दो, देखो जी सी और दो दूना चार दो छः, देखो हो गया ना, ये, ये भी मेथेन समूह का है, मतलब एल एथेन समूह का। और ये जो है ना एथेन समूह का नहीं है, क्योंकि देखो जब दो यूज कर रहे हैं तो छः आ रहा था, यहाँ पे दो यूज कर रहे हैं तो चार आ रहा, मतलब ये नहीं होगा, ये एथे, ये इसको एथाइन समूह का है ना, घट जा रहा ना, ये आ, घट जा रहा, सॉरी एथ, ये एथीन है, Ethene, ethene C N H two N, ये इसमें बैठेगा। तो दो दूना चार, देखो एथीन दूसरा नंबर पे आता है तो दो दूना चार एथीन है। तो यहाँ पे क्या हो गया, असंतृप्त कौन हो गया, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट हो गया, यानी कि सी जो है असंतृप्त है और ये एक और दो क्या है, संतृप्त है। तो इस तरह से हमारा यहाँ पे सवाल Chemistry का क्लियर हो गया। इसके अलावा मैंने आपको बहुत कुछ एक्स्ट्रा भी नॉलेज दे दिया हूँ। तो चलो अच्छी बात है कि आप लोग नॉलेज ले लिए। तो सबसे पहले आप तो लाइक नहीं किया तो लाइक जल्दी से करो, वीडियो को शेयर करो और अपने दोस्तों को जल्दी शेयर करना, सब्सक्राइब तो जरूर करना और उसका बेल आइकन दबाना ताकि नोटिफिकेशन मिलेगा आपको, जैसे क्लास चलेगी आपके पास मैसेज जाएगा और आप एकदम टाइम पे क्लास अटेंड करोगे। मैं आपको एक ही बात बोलना चाहता हूँ कि पेशेंस रखो और जो भी क्लासें मैं करवा रहा हूँ एकदम ईमानदारी पूर्वक अपना पूरा हंड्रेड परसेंट दे करके इसको पूरा करो। तो ये मैं चैलेंज करूंगा कि आपको कोई भी सवाल छूटने वाला नहीं है। ओके, इसका एपिसोड कैसा लगा, देखने में मजा आया तो एपिसोड टू भी करूंगा। जल्दी से फटाफट आप लोग कमेंट करो और जो भी मैं जो मैं होमवर्क दिया हूँ, सबसे पहला काम होमवर्क को क-, पहले कमेंट करना और बताना कि कैसी लगी आपको आज की class. Okay, thanks for watching, that's all, okay bye.